दोस्तों काफी समय से जो हमारी वीडियो पर आपने कमेंट किया कि फिर से हम वीडियो लेकर आएं डी फार्मिसी पर और डी फार्मिसी के बारे में आपको बताएं दोस्तों D Pharmacy पर कई सारी वीडियोज मैंने बनाई हैं, B Pharmacy पर भी वीडियोज बनाई हैं, साथ में M Pharmacy पर भी वीडियो बनाई हैं, हम हमेशा कोशिश करते हैं कि आप तक education से related, चाहें वो colleges हो, universities हो, चाहें वो courses हो, उनकी पूरी information आप तक पहुँच सके, आपके साथ कोई problem नहों, आप किसी scam में नाफस जाएं, D Pharmacy करने के दोस्तों बहुत सारे benefits हैं, B Pharmacy करने के भी benefits हैं, बट आचका ये जो वीडियो है, ये D Pharmacy पर ही आधारित है, D Pharmacy के बारे में ही जातर मैं आपको बताऊंगा, D Pharmacy के बारे में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, course आप कप कर स हैं, सब चीजों पर discuss करेंगे, आज अपने इस वीडियो के मादियम से जादा कुछ जानने के लिए D Pharmacy के बारे में दोस्तों बने रही हैं इस वीडियो के साथ, नमस्का दोस्तों, मिरा नाम है विरेंदर वर्मा और आप देख रहे हैं University India, दोस्तों होता क्या है कि आप ज सबसे पहले suggestion पर ही में आऊंगा दोस्तों, बी Pharmacy करना चाते हो, चार साल का होगा, चार साल का टाइम आपको देना होगा, बट एक चार साल में जो आप पढ़ेंगे वो काफी advanced level की चीज़े होती है, जबकि D Pharmacy में देखा जाए तो यहाँ दो साल का कोर्स होता है, दो साल क minimum आपके 50% marks होने चाहिए, साथ में PCB आपके पास होना चाहिए, Physics, Chemistry and Bio, तभी आप कर पाएंगे D Pharmacy, D Pharmacy करने के बाद हाला की बहुत सारे options आपके पास खुल जाते हैं, फीस की विगर हम बात कर लें दोस्तों, तो फीस government universities में या government के colleges में, मतलब government एक university है, उसके जो colleges होते है उसमें फीस आपको कब मिलेगी, दोनों साल की फीस 70,000, 60,000, 1,00,000 रुपे तक हो सकती है, इतने में admission दोनों साल के लिए आपका हो जाएगा, बट private universities में ऐसा नहीं है, private universities में फीस काफी जादा है, आपको 2,00,000 से लेकर 3,00,000 तक के बीच में फीस देनी पड़ सकती है, देते हैं, जिसमें सिर्फ आप जाकर exam से टेंड करते हैं, ऐसा आप ना करें, classes लें, तभी आपको knowledge मिलेगी, practical course है दोस्तों, practical course में जब तक practical ग्यान आपको नहीं, तब तक कोई फाइदा नहीं, और अब तो test भी आगया है, exit test आपको देना है, exit test के लिए आप तभी करोग किसी भी pharmacist के पास, आप नौकरी कर लें, hospitals में बहुत सारी नौकरी आपको मिल जाती है, अपनी pharmacy shop आप कोल सकते हैं, बस आप बार भी पास कर लें, किसी भी recognize board से, किसी भी recognize अंस्थान से, उसके बाद defarmacy कर लें, दो साल का course होगा, defarmacy करने के बाद रोजगार का बहुत option आपके लिए बन जाता है, पर knowledge जरूर ले, knowledge ही आपको अगर नहीं होगी, किसी काम का नहीं ये course करना, बिना बाद में course करके भी आप बैठ जाएंगे और आपको कुछ होगा नहीं, ये knowledge होना जरूरी है, किसी pharmacist की shop पर भी अगर आप लगते हो, तो medicines के नाम तो आपको प होगे, इसलिए डी फार्मिसी कोर्स काफी अच्छा कोर्स है, दोस्तों में अमीद करता हूँ, जो डी फार्मिसी के बारे मैंने आपको बताया, आपको समझ आया होगा, कोई भी किसी भी तरह के doubts अगर आपके पास है, comment box में अपने सवाल पूछें, या हमें whatsapp करें, अच् पूछ सके सबसे पहले, बहुत बशुक्त और जिन्नेवाद हमारे इस वीडियो के साथ बढ़े रहने के लिए.